हेलो, नमस्कार दोस्तों, आज हम आपके लिए लेकर के आए हैं bow tie diagram. Bow tie diagram ये जितनी भी प्रोसेस इंडस्ट्रीज़ हैं या मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज़ हैं या पैकेजिंग इंडस्ट्रीज़ हैं, इन सभी जगहों पर किसी भी इंसिडेंट को किसी भी काम से दूर रखने के लिए किया जाता है। बो टाई डायग्राम बनाते समय में हमको इसके बेसिक रूल्स पता होने चाहिए ताकि हम किसी भी जटिल से जटिल कंडीशन में इसको लगा सकें। तो आइए चलिए देखते हैं बो टाई डायग्राम कैसे बनाया जाता है और इसके क्या-क्या पार्ट हमको समझ में आने चाहिए, जिसके बाद हम आसानी से किसी भी इक्विपमेंट के लिए या किसी कार्य के लिए हम बो टाई डायग्राम बना सकते हैं। तो किसी भी बो टाई डायग्राम की शुरुआत होती है उसके टॉप इवेंट से, यानी मैक्सिमम से मैक्सिमम क्या हो सकता है, आग लग सकती है या क्या हो सकता है, वो होने के लिए जो इवेंट होता है उसको हम बोलते हैं टॉप इवेंट। तो टॉप इवेंट के होने के लिए उसको कोई थ्रेट हो सकती है, ये थ्रेट या इसके ऊपर से जो खतरा है उसको हमको हैजार्ड के फॉर्म में या खतरे के रूप में जानते हैं। कोई भी थ्रेट या खतरा जो है वो टॉप इवेंट को लीड करता है, यानी इनकी वजह से कोई भी टॉप इवेंट हो सकता है। टॉप इवेंट होने के बाद अगर वो कंट्रोल नहीं किया गया तो हमें कोई ना कोई कॉन्सिक्वेंस यानी उस खतरे के द्वारा होने वाली क्षति को हमें जानना पड़ेगा, तो इसको हम बोलते हैं कॉन्सिक्वेंस। तो थ्रेट है, हैजार्ड है और इस हैजार्ड की वजह से कोई टॉप इवेंट होता है। ये जो टॉप इवेंट है ये हमें एक कॉन्सिक्वेंस तक पहुंचाता है, यानी किसी भी खतरे के होने की वजह से अगर कोई गलत इवेंट हो जाता है तो उसकी वजह से हमें क्या नुकसान हो सकता है उसको हम कॉन्सिक्वेंस कहेंगे। तो ये आपने समझा इसका बेसिक। तो चलिए आगे देखते हैं कि अगर कोई थ्रेट या हैजार्ड है वो टॉप इवेंट तक ना पहुंच पाए, इसके लिए हमको क्या करना चाहिए। तो किसी भी थ्रेट या हैजार्ड हमारे टॉप इवेंट तक ना पहुंचे, इसके लिए हमको एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः कितने भी preventive barriers लगाने चाहिए। हमें प्रिवेंटिव barrier का मतलब होता है कि वो चीज़ें जो टॉप इवेंट होने से बचाने में सहायक होती हैं। जैसे अगर कोई आदमी ऊंचाई पर कार्य कर रहा है तो वो वहां से गिर ना जाए, उसके गिरने को हम टॉप इवेंट बोलेंगे। गिर ना जाए इसके लिए हम उसके प्रिवेंटिव barrier लगा सकते हैं, यानी उसको हैंड रेल दे सकते हैं, उसको मिड रेल दे सकते हैं, उसको फुल बॉडी हार्नेस दे सकते हैं। ये सब चीज़ें उनके प्रिवेंटिव barriers हैं और training भी एक प्रिवेंटिव barrier का कार्य करता है। और चलिए अगर वो वहाँ से गिरता है तो कॉन्सिक्वेंस क्या हो सकता है, उसको चोट लग सकती है या फायर हो सकता है, वहाँ एक्सप्लोजन हो सकता है या कोई टॉक्सिक गैस रिलीज हो सकती है। इस तरह की चीज़ों को हम कॉन्सिक्वेंस कह सकते हैं। लेकिन अगर इस तरह के preventive barrier work at height यानी ऊंचाई पर कार्य करते समय अगर फेल होते हैं तो जो कॉन्सिक्वेंस होगा वो क्या होगा कि वह आदमी चोटिल हो जाएगा या उसकी डेथ भी हो सकती है, तो वो कॉन्सिक्वेंस है। तो जब ये थ्रेट या हैजार्ड जो हमारा है उसकी वजह से अगर हमारा उसके बाद अगर हमारा प्रिवेंटिव barrier फेल होता है तो इसके गिरने की जो कंडीशन है उसको हम क्या बोलेंगे, टॉप इवेंट। और गिरने की वजह से अगर उसको जो कॉन्सिक्वेंस होता है उसको हम बोलेंगे चोट लगना। तो इनको बचाने के लिए हमारे आते हैं एक, दो, तीन, चार mitigative barriers, यानी वह गिरा लेकिन उसको चोट ना लगे, ऐसा अगर हो सकता है तो हम उसको कॉन्सिक्वेंस तक पहुँचने से पहले ही बचा सकते हैं। ये जो चीज़ें इनको बचाती हैं उसको हम बोलते हैं मिटिगेटिव barrier. तो मिटिगेटिव barrier क्या होते हैं? जैसे आपने उसको फुल बॉडी हार्नेस बांधा हुआ है तो जो उसका शॉक एब्जॉर्बर है वो उसको नीचे गिरने से बचा लेगा, यानी वह उसको बचाने का कार्य करेगा। तो इस तरह से जो भी चीज़ें हमारा बचाने का कार्य करती हैं इनको हम बोलते हैं मिटिगेटिव barrier. किसी भी फायर के केस में मिटिगेटिव barrier होते हैं हमारे फायर एक्सटिंग्विशर या फायर हाइड्रेंट, इन सब चीज़ों से ही मिटिगेटिव barrier बने होते हैं। कोई भी टॉप इवेंट कोई कॉन्सिक्वेंस ना कर पाए इसलिए हम मिटिगेटिव barriers रखते हैं। कहीं पर भी अगर प्रिवेंटिव barrier फेल होता है तो हमको ये जानना बेहद ज़रूरी है कि वह कैसे फेल हो सकता है। अगर हम प्रिवेंटिव barrier के ऊपर काम करते हैं तो हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि वह फेल कैसे हो सकता है, तो हमारे प्रिवेंटिव barrier और मजबूत होंगे। उसके साथ ही साथ हमको यह भी देखना होगा कि जितने भी हमारे प्रिवेंटिव barrier हैं इसको हम कैसे मेंटेन कर सकते हैं, इसका मेंटेनेंस का स्ट्रेटेजी क्या है, कितने समय में मेंटेन हो सकता है, इन सब चीज़ों के लिए हमें उसकी कॉम्पिटेंसी की ज़रूरत पड़ेगी। हमारे जितने भी लोग मेंटेनेंस वाले इस वीडियो को देख रहे हैं वह जब भी किसी इक्विपमेंट पे काम करने के लिए जाते हैं और वह ये जानने की कोशिश करें पहले तो कि वह प्रिवेंटिव barrier में आ रहा है क्या, मिटिगेटिव barrier में आ रहा है क्या। अगर वह प्रिवेंटिव barrier में आ रहा है तो उसके मेंटेनेंस को करने के लिए अपनी कॉम्पिटेंसी को खूब बढ़ाइए, क्योंकि यह किसी भी थ्रेट या हैजार्ड को टॉप इवेंट होने से बचा ही लेगा। अगर टॉप इवेंट हो जाता है तो हमारे मिटिगेटिव barrier उसको कॉन्सिक्वेंस तक पहुँचने से पहले बचा लेंगे। कॉन्सिक्वेंस में वह आदमी का फेटल होना या उसको काफ़ी चोट लगना, ये सब चीज़ें आती हैं, यानी फाइनल जो आउटकम होता है उसको हम कॉन्सिक्वेंस कहते हैं। तो इसके लिए हमको क्या करना चाहिए, अपनी कॉम्पिटेंसी को बढ़ाना चाहिए। हमारा जो लाइफ में गोल है वो हमेशा ज़ीरो इंसिडेंट या एक्सीडेंट है। इसको इम्प्रूव करने के लिए हमको हमेशा प्रिवेंटिव barrier को और अच्छे से अच्छा करना चाहिए ताकि यह ना हो, और साथ ही साथ जो मिटिगेटिव barrier हैं उनको हमको कॉन्टीन्यूसली स्ट्रेंथन करते रहना चाहिए। इससे हमारी जो सीवियरिटी है, यानी जो आदमी को चोट लगने के चांसेस हैं या जो चोट लगती है वह मिनिमम हो जाती है। तो हमारे मिटिगेटिव barrier हमको इंसिडेंट होने के बाद भी बचाते हैं। जनरली हमारे जो मिटिगेटिव barrier हैं वह हमारे पीपीज होते हैं, यानी अगर कहीं पर स्प्लैश हो जाता है या कुछ भी ऐसा हमारे ऊपर आ भी जाता है leak होने के बाद, तो जो हमारे पीपीज होते हैं यह मिटिगेटिव barrier का काम करते हैं। तो मिटिगेटिव barrier भी क्या है, हमारे पीपीज।
तो जिन लोगों को यह वीडियो अच्छा लगा है, जो लोग हमारे चैनल पे अभी नए आए हैं वो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, अदरवाइज़ इस, उसको लाइक करें। इस हम ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस आगे भी लेकर के आते रहेंगे। आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। जो लोग नए आए हैं प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और आपका जो भी कमेंट है वो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में डालिए ताकि हम जो आने वाले टाइम में वीडियो बनाएं उसमें और इम्प्रूवमेंट का हमको चांस मिले। Thank you.